मैं ये कह सकता हूं कि स्थिती नियंतरन में है और कोई भी घबराने वाली बात नहीं है जब लॉकडाउन में धील दी गई थी हमें ये उम्मीद थी कि थोड़े से केसिज में बढ़ोतरी होगी लॉकडाउन में धील देने के बाद थोड़ी बढ़ोतरी हुई है लेकिन चिन्ता की कोई बात नहीं है मुझे चिन्ता तब होगी जब दो बातें अगर होंगी एक तो ये कि अगर मौत का आंकड़ा बहुत तेजी से अगर बढ़ने लगेगा जैसा मैं बार-बार कहता रहा कि हमें कुरोना अभी कोई आज या कल में जाने वाला नहीं है कुरोना तो रहेगा अगर कुरोना होता रहे और लोग ठीक हो कि अपने घर जाते रहें तो चिन्ता करने का कोई विशे नहीं है तो एक तो ये कि मौत नहीं होनी चाहिए ज्यादा मौत के आकड़े को हम कोशिश करके सब को बचाप सकें सब मौत के आकड़े को कम से कम रख सकें और दूसरा ये कि जो केसिज हो रहे हैं वो इतने गंभीर केस ना हूँ कि हमारा अस्पतालों का पूरा सिस्टम बैड़ जाए कोलाप्स कर जाए अगर हमारे अस्पताल इतने मरी जाने लग गए इतने मरी जाने लग गए कि हमारा अस्पताल बैड जाएंगे हमारे मान लीजे बेड्स नहीं मिलेंगे वेंटिलेटर नहीं मिलेंगे केस 13,418 आए इन में से 6,540 ठीक हो गये और 6,617 अभी बिमार हैं तो लगबग जितने ठीक हो ए उतनी बिमार हैं लगबगे साड़े 6,000 ठीक हो गये साड़े 6,000 अभी बिमार हैं मोटा मोटा 261 लोगों की मौत हो गई आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ कि आज दिली में अपने अस्पतालों का क्या स्टेटस है जो कोरोना के अस्पताल है जो कोरोना के जो सरकारी अस्पताल है उन में 3,829 बैड हैं total सरकारी अस्पतालों में 3829 बेड़ हैं जिन में 3164 बेड़ में ऑक्सीजन एविलिबल है मैं बार बार ऑक्सीजन इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि करोना की कोई दवाई नहीं है जिस पेशेंट को करोना हो जाता है उसको एक तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और दूसरा उस ऑक्सीजन की कमी की वज़े से उसकी सांस से तेज हो जाती है respiration rate बढ़ जाता है तो उसको oxygen देनी पड़ती है oxygen सबसे critical है ऐसे patient के लिए corona के patient के लिए जो severe patient होते हैं corona के जो मामूली symptoms होते हैं उनको नहीं जो severe patient होते है corona के उनको oxygen देने की ज़रूर पड़ती है 3829 bed सरकारी system में है उन में से 3164 beds पे oxygen है 3829 में से केवल 1478 bed अभी occupied है मोटे मोटे तोर पे अगर मैं कहूँ तो 4000 bed है जिस में से 1500 beds occupied है 5000 beds अभी खाली है सरकार में 5000 beds occupied है 5000 bed अभी खाली है सरकार के पास 200 ventilator है उन में से केवल 11 ventilator अभी यूज हो रहे है लगबग 240 ventilator खाली है आज से एक हफता पहले जब lockdown में ढील दी गई थी तब क्या स्थिती थी और आज क्या स्थिती है 17 तारीक को lockdown में ढील दी गई थी उस दिन total patient दिल्ली में positive 9755 थे आज 13,418 एक हफते के अंदर लगबग 3,5,5,5 पेशेंट्स बढ़ गए इसी के साथ साथ एक हफते के अंदर धाई हजार लोग ठीक होके घर चले गए साड़े तीन हजार बढ़ गए और धाई हजार ठीक हो गए तो जैसे मैंने बताया कि लोग ठीक भी साथ साथ होते जा रहे हैं बिमार हो रहे हैं लेकिन ठीक भी साथ साथ होते जा रहे हैं लेकिन इसकी इंट्रेश्ट